पहले वीडियो में हमने ग्लाइकोलिसिस की चर्चा की थी, जिसमें छह कार्बन वाले यौगिक ग्लूकोज को तीन कार्बन वाले पायरुवेट के दो अणुओं में परिवर्तित किया गया था। इस प्रक्रिया के दौरान दो अणु NADH, जो इलेक्ट्रॉन वाहक होते हैं, और शुद्ध रूप में दो एटीपी अणु भी उत्पन्न हुए थे। परंतु क्या ये एटीपी कोशिकाओं में जीवित रहने, जीवों के दैनिक कार्यों और प्रजनन के लिए पर्याप्त है? ग्लाइकोलिसिस के परिणाम स्वरूप उत्पन्न एटीपी जीव के संपूर्ण जीवित रहने के लिए पर्याप्त नहीं है। वास्तव में ग्लाइकोलिसिस तो कोशिका श्वसन यानी कि सेलुलर रेस्पिरेशन की प्रक्रिया का केवल पहला चरण है। अधिक एटीपी उत्पन्न करने के लिए कोशिका को अन्य चरणों को पूरा करना होता है। कोशिका श्वसन का दूसरा चरण इस पर निर्भर करता है कि ऑक्सीजन उपलब्ध है या नहीं, और अगली प्रक्रिया में अधिक ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए पायरुवेट को आगे बढ़ाया जाता है। जब ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है तो पायरुवेट जिस प्रक्रिया से गुजरता है उसे क्रेब्स चक्र या सिट्रिक एसिड चक्र या Tricarboxylic Acid चक्र यानी कि टीसीए भी कहा जाता है। यह प्रक्रिया केवल वायुजीवी जीव यानी कि एरोबिक ऑर्गेनिजम्स में होती है। अब सोचें कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में पायरुवेट का क्या होता है। इस स्थिति में पायरुवेट ऑक्सीडेशन यानी कि ऑक्सीकरण से गुजरता है, लेकिन यहाँ कोई ऑक्सीजन सीधे तौर पर शामिल नहीं होती। ऑक्सीडेशन का अर्थ केवल ऑक्सीजन का जुड़ना नहीं है, बल्कि हाइड्रोजन का हटना भी है। इस प्रक्रिया में तीन कार्बन वाला पायरुवेट दो कार्बन वाले यौगिक एसिटाइल कोएंजाइम ए में बदल जाता है, जिसमें हाइड्रोजन मुक्त होकर NAD plus से प्रतिक्रिया करके NADH और H plus का उत्पादन करता है। चूंकि कार्बन की संख्या एक घट रही है, एक कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में बाहर निकलता है। यही वे गैस है जिसे हम सांस से बाहर निकालते हैं। अब ये acetyl coenzyme A citric acid चक्र में प्रवेश करता है। एक महत्वपूर्ण बात जो याद रखने योग्य है वह ये है कि ये चरण माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स यानी कि आधात्री में होता है, जबकि ग्लाइकोलिसिस साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य में होता है। साइटोप्लाज्म में पायरुवेट माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में प्रवेश करता है, जहां पायरुवेट ऑक्सीकरण होता है। इसके बाद एसिटाइल कोएंजाइम ए एक बार चार कार्बन यौगिक ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ प्रतिक्रिया करके पहला उत्पाद सिट्रिक एसिड बनाता है।
इस कारण इसे सिट्रिक एसिड चक्र कहते हैं। सिट्रिक एसिड एक छह कार्बन यौगिक है, जिसे साइट्रेट भी कहा जाता है। ये एक चक्रीय प्रक्रिया है जिसमें हर बार ऑक्सैलो एसिटेट पुनः उत्पन्न होकर चक्र को पूरा करता है। ये चक्र एक पायरुवेट अणु से होता है और क्योंकि एक ग्लूकोज अणु से दो पायरुवेट बनते हैं, ये चक्र हर ग्लूकोज के लिए दो बार होता है। इस चक्र में होता ये है कि विभिन्न प्रतिक्रियाओं के माध्यम से अधिक मात्रा में NADH का उत्पादन किया जाता है। अब NADH और FADH2 जो कि एक और अन्य इलेक्ट्रॉन वाहक है, इन दोनों का उत्पादन महत्वपूर्ण क्यों है? इस पर हम कुछ समय बाद चर्चा करेंगे। सिट्रिक एसिड चक्र के चरण महत्वपूर्ण हैं, लेकिन यहाँ मैं प्रत्येक चरण के विवरण में नहीं जाऊंगी। आप वीडियो को रोककर विभिन्न चरणों को समझ सकते हैं, लेकिन मैं इस बात पर ध्यान केंद्रित करूंगी जहां NADH, अन्य इलेक्ट्रॉन वाहक और ATP का उत्पादन होता है। सिट्रिक एसिड चक्र में NADH पहली बार तब उत्पन्न होता है जब छह कार्बन यौगिक आइसोसिट्रेट को पांच कार्बन अल्फा कीटोग्लूटरेट में परिवर्तित किया जाता है। इस प्रक्रिया में एक NADH अणु उत्पन्न होता है। याद रखें, ये अभी भी एक पायरुवेट से ही हो रहा है। इस प्रतिक्रिया में चूंकि कार्बन परमाणुओं की संख्या घट रही है, एक कार्बन अणु कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में मुक्त होता है। अगले चरण में ये पांच कार्बन अल्फा कीटोग्लूटरेट चार कार्बन सक्सिनाइल कोएंजाइम ए में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रक्रिया में एक और NADH उत्पन्न होता है और एक और कार्बन डाइऑक्साइड अणु मुक्त होता है। जब सक्सिनाइल कोएंजाइम ए सक्सिनेट में परिवर्तित होता है तो एक ATP अणु का उत्पादन होता है। इसके बाद जब सक्सिनेट फ्यूमरेट में परिवर्तित होता है तो FAD से FADH2 नामक एक अन्य इलेक्ट्रॉन वाहक उत्पन्न होता है। ध्यान रखें, ये सब एक पायरुवेट अणु से हो रहा है। जब मैलेट को फिर से ऑक्सैलो एसिटेट में परिवर्तित किया जाता है तो एक और NADH उत्पन्न होता है, जिससे एक पायरुवेट से कुल तीन NADH का उत्पादन होता है। इस प्रकार एक पायरुवेट से क्रेब्स चक्र के परिणाम स्वरूप हमें तीन NADH, एक FADH2 और एक ATP प्राप्त होता है। ध्यान दें कि इस प्रक्रिया में भी केवल एक ATP का उत्पादन होता है और ग्लाइकोलिसिस में शुद्ध दो ATP बने थे। ये अभी भी कोशिकाओं के जीवित रहने के लिए पर्याप्त नहीं है, इसलिए अब इन दोनों इलेक्ट्रॉन वाहकों को यानी कि NADH और FADH को इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट श्रृंखला यानी कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में भेजा जाएगा ताकि और अधिक ATP का उत्पादन हो सके। इसी कारण सिट्रिक एसिड चक्र होता है ताकि प्रति पायरुवेट तीन NADH और एक FADH2 जैसे इलेक्ट्रॉन वाहक बनाए जा सकें। अब यदि एक ग्लूकोज से प्राप्त दूसरे पायरुवेट को भी शामिल किया जाए तो हमें दो ATP, 6 NADH और 2 FADH2 मिलते हैं। ये इलेक्ट्रॉन वाहक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट श्रृंखला में जाकर कोशिका में अधिकतम मात्रा में एटीपी का उत्पादन करेंगे। यही सेलुलर रेस्पिरेशन यानी कि कोशिका श्वसन की अंतिम चरण है और अंततः यहाँ ऑक्सीजन की भूमिका सामने आती है, जिसके बारे में हम आगे विस्तार में चर्चा करेंगे। इस प्रकार क्रेब्स चक्र का मुख्य उद्देश्य एटीपी उत्पन्न करना नहीं है, बल्कि अधिकाधिक NADH और FADH2 का उत्पादन करना है, ताकि वे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट श्रृंखला में जाकर और अधिक एटीपी उत्पन्न कर सकें।